नमस्ते दोस्तों, स्वागत है सभी का। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं, पिछले वीडियो में मैंने आपको HTML का इंट्रोडक्शन दिया था, जिसमें हमने HTML के उस डॉक्यूमेंट के बारे में जाना था, HTML हम क्यों यूज़ करते हैं और क्या करता है HTML, इसके बारे में हमने देखा था। HTML के हमने यहाँ पर एलिमेंट्स देखे थे, किस तरह से हम बॉडी को लिखते हैं, किस तरह से हम HTML क्यों लिखते हैं, टाइटल कहाँ पर रहता है, ये सभी पार्ट हमने पिछली वीडियो में देखा था। लेकिन आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको HTML कहाँ पर लिखना है, आपको प्रैक्टिस करने के लिए HTML को किधर लिखना पड़ेगा वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो उसके लिए आपको सबसे पहले दो तरीके हमारे पास, हम यहाँ पर टेक्स्ट एडिटर यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आपका टेक्स्ट एडिटर है आपका नोटपैड, हम यहाँ पर नोटपैड को भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए दोस्तों आपका जो नोटपैड है, हम इसमें भी HTML की फाइल आपकी बना सकते हैं और HTML की फाइल को बना के हम इसमें भी कोडिंग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक टेक्स्ट एडिटर है, यहाँ पर आपको सभी फैसिलिटीज़, ऑटो कम्प्लीशन, इस तरह की फैसिलिटीज़ मिलती नहीं है और यहाँ पर ज़्यादा टाइम लगता है आपको HTML के फाइल को लिखने के लिए और आपके कोडिंग को करने के लिए। लेकिन इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम नोटपैड को यूज़ नहीं करेंगे। हमारे इस ट्यूटोरियल के लिए हम नोटपैड को यूज़ नहीं करेंगे और HTML के लिए आपको यहाँ पर आगे कोई बोलेगा भी नहीं कि आप नोटपैड को यूज़ करिए, आपको सब आगे सजेस्ट करेंगे कि आपको यहाँ पर IDE का यूज़ करना चाहिए आपके HTML के कोड को लिखने के लिए। तो हम क्या करने वाले हैं, हम यहाँ पर एक IDE डाउनलोड करने वाले हैं। तो IDE क्या होती है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं। तो दोस्तों जो IDE रहती है वो रहती है एन इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। ये एक सॉफ्टवेयर रहता है जो आपको यहाँ पर कंप्रेसिव फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है आपके प्रोग्रामिंग के लिए, और यहाँ पर आपको code editor, build automation tools और डीबगर मिलता है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर IDE आपको बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड करता है, आपको यहाँ पर बिल्ड ऑटोमेशन टूल्स और कोड एडिटर आपको प्रोवाइड करता है। जैसे आप कुछ HTML का HT लिखोगे तो आपको वहाँ पर पूरा HTML लिख कर आ जाएगा, पूरा जो टैग्स रहते हैं वो आपको लिख कर आ जाएंगे। तो आपको ऑटो कम्प्लीशन यहाँ पर प्रोवाइड करता है, तो आपके प्रोग्रामिंग का टाइम वो बचाता है। आपको यहाँ पर कम से कम कोडिंग लिखना पड़ता है IDE की मदद से। तो इसके लिए हम यहाँ पर IDE का यूज़ कर सकते हैं। तो उसे क्या कहते हैं हम, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। तो हम कौन सी IDE यूज़ करने वाले हैं HTML के लिए, HTML, CSS, JavaScript हमारे वेब डेवलपमेंट के लिए हम यूज़ करने वाले हैं VS Code IDE। तो दोस्तों यहाँ पर आपको गूगल पर जाना है, VS Code डालना है।
तो जैसे ही आप वहाँ पर VS Code डालोगे तो वहाँ पर आपको visual studio code इस तरह से एक आपको यहाँ पर आइकन दिखेगा। ये एक आईडी है दोस्तों जिसमें आप वेब डेवलपमेंट कर सकते हो। सबसे बेटर आईडी है वेब डेवलपमेंट के लिए और यहाँ पर हम बहुत सारी लैंग्वेज को रन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इस लैंग्वेज में पाइथन भी रन करता हूँ, जावा यहाँ पर हम कर सकते हैं, H T M L, C S S, JavaScript, हम बहुत सारी लैंग्वेज यहाँ पर यूज़ करते हैं। सी लैंग्वेज यूज़ कर सकते हैं, सी लैंग्वेज की प्रैक्टिस मैं इसमें करता हूँ। तो हमारे को यही आईडी यहाँ पर डाउनलोड करनी है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करना है। आप इनके डाउनलोड के सेक्शन में चले जाओगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपका जिस भी प्रकार का लैपटॉप होगा, आपका विंडोज़ का होगा या फिर लिनक्स का होगा या फिर मैक का होगा, तो आप उसके लिए यहाँ पर इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर मेरा विंडोज़ का लैपटॉप है तो इस पर मैं क्लिक करूँगा और जैसे ही यहाँ पर एक क्लिक करूँगे आप तो इसकी फाइल यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो जैसे मैंने डाउनलोड पर क्लिक किया तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये फाइल डाउनलोड हो रही है। तो दोस्तों मेरे पास ऑलरेडी है तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसे पॉज कर दूंगा। और फिर जैसे ही आपका यहाँ पर डाउनलोड हो जाता है तो यहाँ पर आपको अभी रिज्यूम बता रहा है क्योंकि मैंने डाउनलोड नहीं किया हो, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी है। तो यहाँ पर जैसे ही आप डाउनलोड कर लोगे आपको उसे डबल क्लिक करके शो इन फोल्डर में जाके आपको डबल क्लिक करना है और वहाँ से आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करना बहुत सिंपल है दोस्तों, सिंपली नेक्स्ट नेक्स्ट आपको करना है और इंस्टॉल करना है। तो उसके बाद में आपको यहाँ पर जैसे वो इंस्टॉल हो जाता है, आप पूरी प्रोसेस कर लेते हो, तो यहाँ पर आपको सर्च करना है VS Code. तो देखिए दोस्तों जैसे आप यहाँ पर सर्च करोगे VS Code तो आपको आपके लैपटॉप में वो सॉफ्टवेयर मिल जाएगा, तो उसे आपको ओपन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसमें हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो मैं आपको सबसे पहले सजेस्ट करूँगा कि आप यहाँ पर एक फोल्डर बनाइए जिसमें आपको HTML की प्रैक्टिस करना है। तो यहाँ पर एक फोल्डर बनाइए जिसका नाम रहेगा HTML practice. तो इस तरह से जैसे आप फोल्डर बनाओगे तो आपको यहाँ पर सिंपली इस फोल्डर पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पर देखना है ओपन विथ कोड। ये जो ओपन विथ कोड आपको दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसे ओपन विथ कोड करोगे तो आपकी जो आईडी हमने अभी डाउनलोड की है वो आईडी यहाँ पर ओपन हो जाएंगी। तो जैसे ही आपकी आईडी ओपन हो जाएंगी इससे आप यहाँ पर कोडिंग करने वाले हो। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं इसका इंट्रोडक्शन आपको देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए आईडी में यहाँ पर जो दिख रहा है आइकॉन, ये आपका फाइल का ऑप्शन है। यहाँ पर आपकी फाइल्स फोल्डर रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो प्रोजेक्ट जो फोल्डर मैंने बनाया था HTML practice, वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। इस पर जैसे मैं क्लिक करूँगा ये एरो डाउन हो जाएगा और यहाँ पर आपकी सभी फाइल्स आएंगी। इस एरिया में आपकी सभी फाइल्स आएंगी। तो यहाँ पर आपको तीन फोल्डर बनाने हैं। सबसे पहले आपको HTML करके फोल्डर बनाना है।
देखिए यहाँ पर न्यू फोल्डर का आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप नई फाइल बना सकते हो। यहाँ पर आपको रिफ्रेश एक्सप्लोरर, ये जो एक्सप्लोरर है यानी जहाँ पर आपकी फाइल्स रहती है उसे एक्सप्लोर को एक्सप्लोरर को आप यहाँ पर रिफ्रेश कर सकते हो और यहाँ पर आपके फोल्डर्स को कोलैप्स कर सकते हो आप। यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है, यहाँ से क्या कर सकते हो आप, सर्च कर सकते हो आपके फाइल्स को या फिर आपके कोडिंग के किसी पार्ट को। और यहाँ पर ये आपको डीबगर प्रोवाइड करता है, ये जो पार्ट है आपका ये डीबगर का पार्ट है यहाँ पर, तो उसे हमें देखना नहीं है। यहाँ पर हमें यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है एक ये पार्ट और उसके बाद में यहाँ पर ये पार्ट। ये पार्ट क्या है, तो ये पार्ट आपका एक्सटेंशन का पार्ट है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आना है, इस पर क्लिक करना है। आपके इसमें भी इसी तरह से दिखाई देगा। और यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको, आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है आपको लाइव सर्वर। जैसे आप यहाँ पर लाइव सर्वर लिखोगे तो इस तरह से आपको यहाँ पर लाइव सर्वर दिखाई देगा। तो ये भी आपको यहाँ पर इंस्टॉल कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर अनइंस्टॉल करता हूँ तो यहाँ पर आपको जब पहली बार आप आओगे लाइव सर्वर लिखोगे तब आपको यहाँ पर इंस्टॉल करके ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है और इसे इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर इंस्टॉल कर लेंगे, इसे हम यूज़ करेंगे हमारे वेबसाइट को होस्ट करने के लिए लोकल होस्ट पे। जो हम वेबसाइट बनाएंगे उसे हमारे को होस्ट करना पड़ेगा ताकि आपको समझ सके आपकी वेबसाइट दिख कैसी रही है, आपका कंटेंट दिख कैसा रहा है। तो उसे होस्ट करने के लिए हम यहाँ पर लाइव सर्वर का यूज़ करेंगे। तो जैसे ही आप इस एक्सटेंशन को यहाँ पर डाउनलोड कर लोगे तो इस तरह से डिसेबल और अनइंस्टॉल का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा। और इसके बाद में आपका जैसे ही आप लाइव सर्वर को यूज़ करोगे, ये एक एक्सटेंशन है। और दोस्तों एक्सटेंशन का हम यूज़ क्यों करते हैं, क्योंकि सभी चीज़ें हमें यहाँ पर आईडी में बाहर से लेनी पड़ती है। कुछ कुछ चीज़ें जो रहती है वो आईडी में बाहर से लेनी पड़ती है और वो चाहिए भी हमें, क्योंकि हमें यहाँ पर सिंप्लिसिटी से और जल्द से जल्द वेबसाइट को बनाना है और हमें टाइम को बचाना है। इसके लिए हम यहाँ पर इस तरह के एक्सटेंशन को यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे बेटर इंस्ट्रक्शन है ये आपके लाइव सर्वर, आपको यहाँ पर आपके वेबसाइट को होस्ट करने के लिए लोकल होस्ट पर। तो जैसे यहाँ पर आप लाइव सर्वर को इंस्टॉल कर लेंगे तो इस तरह से आपको दिखाई देगा। तो ये हो गया हमारा यहाँ पर VS Code भी हो गया है आपका इंस्टॉल, और इसके बाद में आपका लाइव सर्वर भी यहाँ पर एक्सटेंशन इंस्टॉल हो गया है। तो इसमें जाके आपको एक्सटेंशन को आपके इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है, तो इस पर आपको ध्यान नहीं देना है, इसे आप देख सकते हो। लेकिन आपको यहाँ पर दो ही चीज़ें काम की है, एक फाइल का और एक आपका एक्सटेंशन का। तो इसके बाद में हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर आपको देखिए सेटिंग्स दिखती है, सेटिंग्स यहाँ पर आप सेटिंग सर्च कर सकते हो। तो सेटिंग में आपको जाना नहीं है, सेटिंग्स रहती है यहाँ पर बहुत सारी, अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। और उसके बाद में यहाँ पर आपको कमांड पैलेट में आना है। तो यहाँ पर भी आपको बहुत सारी चीज़ें रहेंगी, मैं आगे आपको बताने वाला हूँ इस ट्यूटोरियल में। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी कमांड पैलेट में बहुत सारी चीज़ें मिलती है और वो आपके बहुत काम में आती है कोडिंग के वक्त। तो ये सभी मैं आपको आगे बताऊँगा। तो अभी हमें क्या करना है, यहाँ पर जब अपने फोल्डर बनाया था HTML प्रैक्टिस करके, उसमें आपको क्या करना है, एक न्यू फोल्डर बनाने है तीन। तो यहाँ पर आपको बनाना है सबसे पहले HTML करके एक फोल्डर। तो देखिए मैंने HTML का एक फोल्डर बनाया, फिर उसके बाद में और एक फोल्डर बनाना है आपको। देखिए दोस्तों ये जो एरो दिखाई दे रहा है डाउन एरो, इस पर क्लिक करके आपको कभी नया फोल्डर नहीं बनाना है। आपको अलग से अगर फोल्डर बनाना है तो आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पर क्लिक नहीं करना है। आपको क्या करना है, इसे राइट तरफ कर देना है और यहाँ पर नीचे क्लिक करना है और फिर यहाँ पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर न्यू फोल्डर बनाना है। वो बनाएंगे हम CSS के नाम से। और उसके बाद में और इस पर क्लिक मत करिए, इसके नीचे क्लिक करिए यहाँ पर और फिर यहाँ पे क्लिक करिए और नया फोल्डर बनाइए। नहीं तो क्या होगा दोस्तों, इसी फोल्डर के अंदर आपके फोल्डर बनते जाएंगे। तो इस तरह से हमें तीन फोल्डर अलग चाहिए, इसके अंदर हमें हमारी फाइल्स डालना है। तो यहाँ पर देखिए तीन फोल्डर हमने बना लिए, एक HTML का, एक CSS का और एक JS का, जावास्क्रिप्ट, HTML और CSS। तो HTML का हमें सबसे पहले काम है यहाँ पर। तो HTML में हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे आप, ये जो एरो है अभी आपको राइट साइड में दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करोगे आप तो ये डाउन एरो दिखाई देगा आपको। तो इस पर क्लिक करके आपको न्यू फाइल पे क्लिक करना है और यहाँ पर जैसे आप लिखोगे यहाँ पर आपको इंडेक्स या फिर tut one, tut one dot H T M L click करना है। और इस तरह से जैसे आप डॉट एच टी एम एल ये जो लिखोगे आप एक्सटेंशन HTML का, तो इस तरह से यहाँ पर देखिए आपको एक आइकन दिखाई दे रहा है, ये टैक्स का आइकन है आपको दिखाई दे रहा है, ये HTML लैंग्वेज को डिनोट करता है। तो इसके अंदर हम यहाँ पर हमारी प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो ये आपका, इसे देखिए दोस्तों मैं हाइड कर सकता हूँ इस तरह से, इस पर क्लिक करूँगा तो ये फाइल आ जाएंगी, इस पर और क्लिक करूँगा तो ये हट जाएगा। तो इस तरह से हम हाइड भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको आपका कोड लिखना है। तो जो भी हम यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे वो यहाँ पर करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको सिंपली जो कल मैंने बताया था वो HTML का जो भी हमने देखा था डब्ल्यू थ्री स्कूल पे, उसे यूज़ करना है। क्या क्या देखा था कल हमने डब्ल्यू थ्री स्कूल पे? सबसे पहले आपको क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पर, डॉक टाइप HTML। तो इसे आपको क्या करना है, सिंपली ऐसे कॉपी करना है ये कॉपी किया आपने, यहाँ पर आपको पेस्ट करना है। ये हो गया, ये आपकी डॉक्यूमेंट HTML की है ऐसा बताता है ये डॉक टाइप HTML5 की है करके। इसके बाद में फिर ऐसे आपको क्या करना है, यहाँ पर HTML tags लगाने, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके HTML language को लिखने के लिए। तो इस पे आना है आपको, यहाँ पर क्या करना है, देखिए अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ ऑटो कंप्लीशन किस तरह से होता है। जैसे मैं यहाँ पर HT लिखूंगा तो HTML लिखने पर मुझे यहाँ पर एमेट एब्रीवेशन दे रहा है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये पूरा कंप्लीट हो गया है। दूसरा स्लैश HTML मुझे लिखने की ज़रूरत यहाँ पर पड़ी नहीं। तो देखिए यहाँ पर इसके अंदर हम हमारा क्या लिखेंगे, हेडिंग टैग। जो हेडिंग टैग यहाँ पर रहते हैं तो उसके अंदर हेडिंग के अंदर टाइटल टैग आपके रहते हैं, वो हम यहाँ पर लिखना है। तो हेडिंग टैग लिखेंगे सबसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे हम हेडिंग टैग। तो देखिए HE लिखा मैंने सिर्फ, यहाँ पर हेड आ गया। फिर हेड के अंदर क्या रहता है हमारा टाइटल, TI लिखा तो टाइटल आ जाएगा, पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो ये यहाँ पर आपके आईडी की मदद से, ये ब्यूटिफिकेशन है आपके आईडी का, ये आपको प्रोवाइड करती है आपकी आईडी। नोटपैड में आप ऐसा करने जाओगे तो ऐसा नहीं होगा, वहाँ पर आपको पूरा कोड लिखना पड़ेगा, टाइटल ऊपर भी टाइटल नीचे भी। तो इसी के लिए मैंने आपको ये आईडी यहाँ पर डाउनलोड करने लगाई है आपको। इसके बाद में क्या रहता है आपका यहाँ पर टाइटल के बाद में हेडिंग के बाद में आपकी रहती है यहाँ पर बॉडी। तो बॉडी में हम हमारा कोड लिखते हैं। तो ये आपकी जो फाइल है यहाँ पर क्रिएट हो गई। अब मैं आपको एक शॉर्टकट बताता हूँ, लेकिन इसके पहले मैं आपको रन करके दिखाऊंगा इसे। तो इसमें क्या करना है हमें टाइटल में, तो इस तरह से देखिए यहाँ पर हमने पूरा ये जो था यहाँ पर कोड, इसे हमने वहाँ पर लिख लिया है। तो इसके बाद में यहाँ पर आप जैसे लिखोगे टाइटल दोगे कुछ आपका, जैसे मैं यहाँ पर देता हूँ HTML tutorial 1, और यहाँ पर बॉडी में मैं कुछ पैराग्राफ देता हूँ। ये P दबाया दोस्तों मैंने, जैसे ही P दबाया यहाँ पे पैराग्राफ का वो जो टैग्स है वो पूरे कंप्लीट हो जाएंगे। पैराग्राफ लिखने के लिए हम यूज़ करते हैं, इसमें हम यहाँ पर लिखेंगे LOREM। जैसे हम LOREM लिखेंगे दोस्तों, यहाँ पर देखिए ये एम ए करके आ रहा है। इस पर क्लिक करूँगे तो देखिए इतना सारा कोड, इतने सारे जो मेरे को टेक्स्ट है ये ऐसे ही मिल गया। तो यही चीज़ आपको यहाँ पर आईडी प्रोवाइड करती है। अब ये देखिए मैं आपको शॉर्टकट की बताऊंगा। ये जो इतना सारा कोड है ये इधर चले गया, इसके लिए मुझे स्क्रॉल करना पड़ रहा है। अब स्क्रॉल करना पड़ रहा है, मुझे उधर जाना नहीं है लेकिन, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर सेटिंग्स में जाऊँगा, यहाँ पर कमांड पैलेट में जाऊँगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, सर्च करना है टॉगल, टॉगल वर्ड।
यहाँ पर आपको क्या सर्च करना है, कमांड पैलेट में जाइए, वहाँ पर आपको टॉगल वर्ड रैप करके सर्च करना है। तो जैसे आप उस पर क्लिक करोगे, देखिए दोस्तों अब स्क्रॉल करने की ज़रूरत ही नहीं, ये यहाँ पर ही आ गया, आपके व्यू एरिया में आ गया है। तो यहाँ से आपको सिंपली से यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो इसके बाद में हम यहाँ पर एक हेडिंग देंगे ताकि हेडिंग तो रहे अपने कोड को। तो इसके लिए हम यहाँ पर हेडिंग देंगे HTML tutorial 1। तो देखिए ये मैंने यहाँ पर हेडिंग दे दिया और यहाँ पर एक पैराग्राफ भी ऐड कर दिया। अब आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इसे राइट क्लिक करना है और यहाँ पर जैसे आप राइट क्लिक करोगे ओपन विथ लाइव सर्वर करना है आपको। तो यहाँ पर देखिए चेंजेस दिखाई दे रहे हैं। मेरे इस थंब को देखिए, यहाँ पर आपको पोर्ट 5500 दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर आपको हमने जो लाइव सर्वर डाउनलोड किया था उसकी महिमा है यहाँ पर ये जो आपको पोर्ट 5500 दिखाई दे रहा है, यानी कि आपकी जो वेबसाइट है जो हमने यहाँ पर बनाई है वो आपके पोर्ट 550 पर स्टार्ट हो गई है। तो ये आपको जो प्रोवाइड करता है आपका लाइव सर्वर प्रोवाइड करता है। तो अभी हमें क्या करना है, हमारी वेबसाइट को देखना है। तो यहाँ पर आपको गो लाइव का एक बटन दिखेगा, मेरे इसमें दिख नहीं रहा है क्योंकि मेरा जो ये है लाइव सर्वर और ये वीएस को थोड़ा अपडेटेड नहीं है, इसके लिए यहाँ पर मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। एक बटन रहता है यहाँ पर गो लाइव का, उस पर भी क्लिक करोगे तो आपकी वेबसाइट डायरेक्ट आपको यहाँ पर दिखाई देंगी आपके गूगल क्रोम पर, जो भी आपका यहाँ पर ब्राउज़र रहेगा बाय डिफ़ॉल्ट उस पर आपको आपकी वेबसाइट दिखाई देंगी। तो यहाँ पर एक गो लाइव का बटन रहता है, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट ओपन कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, मेरा अपडेटेड नहीं है, इसके लिए मुझे यहाँ पर यहाँ पर राइट क्लिक करके ओपन विथ लाइव सर्वर करना पड़ रहा है। तो मैंने उसे ओपन विथ लाइव सर्वर किया, उसके बाद में यहाँ पर ये पोर्ट 5500 दिखाई दे रहा है। अब मैं क्या करूँगा, क्रोम पे जाऊँगा, यहाँ पर मुझे टाइप करना पड़ेगा लोकल होस्ट। दोस्तों वो लोकल होस्ट पे ओपन करता है आपकी वेबसाइट। लोकल होस्ट यानी कि सिर्फ आपको दिखाई देता है और किसी को नहीं, इसके लिए उसे लोकल कहते हैं, आपके लिए है सिर्फ वो। यहाँ पर मैं 12700, यहाँ पर आप देख सकते हो 127001 यहाँ पर कोलन 550, इस पर हमारी वेबसाइट यहाँ पर स्टार्ट हुई है, ओपन हुई है। यहाँ पर हमारी जो वेबसाइट है वो एक फोल्डर के अंदर है और वो फोल्डर का नाम क्या है, HTML।
और जैसे मैं यहाँ पर लिखूंगा, आपको यहाँ पर ध्यान से देखते रहना है। देखिए हमारी जो वेबसाइट है वो index dot H T M L की वेबसाइट है और वो हमारी वेबसाइट है HTML folder में। इसके लिए यहाँ पर मुझे पाथ देते वक्त बहुत ही ध्यान से देना है। आपको नहीं करना है ऐसा कुछ, क्योंकि आप डायरेक्ट यहाँ पे गो लाइव पे क्लिक करोगे आपके VS Code में तो आपकी वेबसाइट ओपन हो जाएंगी। लेकिन मैं आपको ये भी बता रहा हूँ यहाँ पर कि अगर वो बटन काम नहीं कर रही है तो आपको किस तरह से करना है। तो यहाँ पर one two seven zero zero इतना तो आपको यहाँ पर लिख ही लेना है, इतना इतना आपको यहाँ पर लिख ही लेना है। लेकिन उसके बाद में आपके फोल्डर का नाम, आपकी जो फाइल है index dot H T M L, ये एक HTML करके फोल्डर में, कौन से फोल्डर में, HTML folder में। देखिए यहाँ पर HTML folder में आपकी यहाँ पर ट्यूट वन HTML है, सॉरी ट्यूट वन है। तो यहाँ पर मुझे क्या लिखना पड़ेगा, फाइल का नाम ट्यूट वन, मैंने इंडेक्स लिख दिया वहाँ पर ट्यूट वन, ट्यूट वन लिखना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर हमारे फाइल का नाम, उसके अंदर फोल्डर, फोल्डर जिस फोल्डर में आपकी फाइल है, और ये तो आपको यहाँ पर इसी तरह से लिखना है कॉपी करके। अगर आपकी गो, गो लाइव की बटन यहाँ पर स्टार्ट नहीं हो रही होंगी तब, और जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो देखिए दोस्तों हमारी वेबसाइट यहाँ पर स्टार्ट हो गई है। तो यहाँ पर HTML tutorial 1 और आपका पैराग्राफ आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, और जो टाइटल था वो टाइटल आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। ऊपर देखिए ब्राउजर पर टाइटल आपको दिखाई दे रहा है HTML tutorial 1, और आपका हेडिंग टैग जो हमने लिखा था, हेडिंग टैग, आपका जो हेडिंग टैग था वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ये देखिए HTML tutorial 1 heading tag यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। और उसके बाद में आपका जो पैराग्राफ था, ये इतना सारा पैराग्राफ ये देखिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से आपको यहाँ पर पहली वेबसाइट आपकी बनाना है। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, हमने यहाँ पर हमारे इस ट्यूटोरियल की पहली वेबसाइट बना ली है। और भी हम यहाँ पर HTML के आगे वेबसाइट्स बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको क्या काम करना है, आपको VS Code को इंस्टॉल करना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। और फिर उसके अंदर आके आपको यहाँ पर, और उसके बाद में डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पर एक फोल्डर बनाना है आपके डेस्कटॉप पर HTML practice करके। उसके बाद में उसे ओपन विद कोड करना है और फिर आपको यहाँ पर आकर तीन फोल्डर बनाने हैं। ये तो फोल्डर आपका यहाँ पर रहेंगे ही HTML practice करके बड़ा, उसके अंदर आपको तीन फोल्डर बनाने हैं। यहाँ पर क्लिक करके एक में मत बना देना, अलग-अलग बनाना है। यहाँ पे मैं जैसे मैंने बताया वीडियो को ज़रूर से देखना रिवाइंड करके। न्यू फोल्डर बनाना तीन, और उसके बाद में यहाँ पर एक फाइल बनाना HTML में। ये जो CSS और JS का फोल्डर है इसका हमें अभी काम नहीं है, आगे हमें उसका काम पड़ने वाला है। तो यहाँ पर HTML में ट्यूट one dot HTML आपको बनाना है। यहाँ पर न्यू फाइल में जाके, और उसके बाद में आपको यहाँ पर एक्सटेंशन डाउनलोड कर लेना है लाइव सर्वर, जैसे मैंने प्रोसेस बताई है वैसे ही करना है आपको, लाइव सर्वर डाउनलोड कर लेना है और आपका यहाँ पर वेबसाइट चलने लगेगा। तो सभी पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर इस वीडियो में बता दिए, आप वीडियो को ज़रूर से ध्यान से देखिए, रिवाइंड करके देखिए, नहीं समझता है कमेंट करिए, ज़रूर से देखिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को आपके दोस्तों को शेयर करिए और ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करिए और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको इस तरह के और नए नए वीडियोस यहाँ पर मिलते रहेंगे। मैं एक प्लेलिस्ट बनाने वाला हूँ इस पूरे वीडियो की, HTML tutorial की, CSS tutorial की, तो ज़रूर से इस वीडियो को आपके दोस्तों को शेयर करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।